वर्ण विचार। आओ पहचानें। नीचे दी गई वर्णमाला को पूर्ण करिए। स्वर अ, आ, री, अयोगवाह स्वर। व्यंजन क वर्ग, क हल चिन्ह, च वर्ग, च हल चिन्ह, ट वर्ग, ट हल चिन्ह, त वर्ग, त हल चिन्ह, प वर्ग, प हल चिन्ह, य हल चिन्ह, श हल चिन्ह, क्ष, श्र, ड़ हल चिन्ह, ण हल चिन्ह, ण हल चिन्ह, न हल चिन्ह, म हल चिन्ह। आओ जाने। तो बच्चों, आपने देखा बोलते समय हमारे मुंह से कुछ ध्वनियां निकलती हैं। इनकी सबसे छोटी इकाई को ही वर्ण या अक्षर कहते हैं। इनके और अधिक टुकड़े नहीं किए जा सकते। अर्थात जब वर्णों को सही क्रम में लिखा जाए तो उनका समूह वर्णमाला कहलाती है। वर्ण के प्रकार, स्वर और व्यंजन। स्वर। स्वरों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जाता है। इन्हें बोलते समय मुंह से हवा बिना किसी रुकावट के निकलती है। हिंदी भाषा में इनकी संख्या ग्यारह है। ये दो तरह से लिखे जाते हैं। अपने मूल रूप में अ, आ, इ, ई आदि। मात्रा के रूप में किसी व्यंजन के साथ मिलकर, जैसे क हल चिन्ह आ, का, क हल चिन्ह ई, की। स्वर के तीन भेद होते हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, प्लुत स्वर। ह्रस्व स्वर जिन स्वरों के उच्चारण में सबसे कम समय लगता है उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं, जैसे अ, ई, उ, री। दीर्घ स्वर जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वरों के उच्चारण से दोगुना समय लगता है उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं, जैसे आ, ई, उ, ए, ए, ओ, औ।
प्लुत स्वर, जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वरों के उच्चारण से तिगुना समय लगता है, प्लुत स्वर एक ही है, जैसे ओम। अनुस्वार, अनुनासिक और विसर्ग। अनुस्वार अंग का उच्चारण नाक से होता है, इसे अनुस्वार कहते हैं। वर्ण के ऊपर बिंदु लगाकर इसे दर्शाया जाता है, जैसे अंगूर, पंख, गंगा आदि। अनुनासिक वर्ण के ऊपर लगने वाले चंद्र बिंदु को अनुनासिक कहते हैं। इसका उच्चारण नाक और मुंह से होता है, जैसे हंसना, गांव, आंख आदि। विसर्ग अंग का चिन्ह वर्णों के मध्य या अंत में आता है, इसे विसर्ग चिन्ह से दर्शाया जाता है, जैसे स्वतः, प्रातः, अतः, प्रायः आदि। आगत ध्वनि, इसका उच्चारण आ और ओ के बीच की ध्वनि के रूप में होता है। इसका चिन्ह आ होता है। इसका प्रयोग अंग्रेजी से हिंदी में आए शब्दों में किया जाता है, जैसे हॉल, बॉल, डॉक्टर, चौक आदि। ज, फ ये हिंदी में अरबी फारसी भाषा से आई ध्वनियाँ हैं। इनका प्रयोग उर्दू भाषा से आए शब्दों में किया जाता है। उर्दू भाषा से आए कुछ शब्द हैं जैसे कागज़, फ़र्क, खुफिया, बर्फ। मात्राएं। स्वरों के लिए निर्धारित चिन्ह मात्राएं कहलाते हैं। अ के अतिरिक्त सभी स्वर व्यंजनों के साथ जुड़कर मात्राओं का रूप ले लेते हैं। स्वरों के निश्चित चिन्ह। अ मात्रा नहीं, क हल चिन्ह जोड़े अ, क, कमल, अमरूद। आ, क हल चिन्ह जोड़े आ की मात्रा, का, काला, आम। ई, म हल चिन्ह जोड़े छोटी ई, मी, मिठाई, इत्र। ई, स हल चिन्ह जोड़े बड़ी ई की मात्रा, सी, सीख, ईद। उ, क हल चिन्ह में जोड़े छोटा उ, कु, कुम्हार, उपदेश। ऊ, च हल चिन्ह जोड़े बड़ा ऊ, चू, चूना, ऊन।
री, क हल चिन्ह जोड़े री, क्री, कृषि, ऋण। ए, ठ हल चिन्ह जोड़े ए, ठे, ठेला, एकता। ए, म हल चिन्ह जोड़े ए, मैं, मैला, ऐरावत। ओ, ग हल चिन्ह जोड़े ओ, गो, गोरा, ओणम। औ, क हल चिन्ह जोड़े औ, कौ, कौन, औरत। व्यंजन। जिन वर्णों को स्वरों की सहायता से बोला जाता है उन्हें व्यंजन कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में तैंतीस मूल व्यंजन और दो अतिरिक्त व्यंजन होते हैं। प्रत्येक व्यंजन का उच्चारण करते समय उसमें अस्वर की ध्वनि होती है, जैसे क हल चिन्ह जोड़े अ, क आदि। इसलिए हम इन्हें आसानी से क, ख, ग आदि बोलते या लिखते हैं। उच्चारण के आधार पर व्यंजन के तीन भेद हैं। स्पर्श व्यंजन क हल चिन्ह से म तक। अंतस्थ व्यंजन य हल चिन्ह, र हल चिन्ह, ल हल चिन्ह, व हल चिन्ह। ऊष्म व्यंजन श हल चिन्ह, क्ष हल चिन्ह, स हल चिन्ह, ह हल चिन्ह। संयुक्त व्यंजन एक से अधिक व्यंजनों से मिलकर बनने वाले व्यंजन संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। हिंदी भाषा में चार संयुक्त व्यंजन होते हैं, जैसे क हल चिन्ह, श हल चिन्ह, अ, क्ष, भिक्षा, क्षमा। ज हल चिन्ह जोड़े न, जोड़े अ, ज्ञ, संज्ञा, विज्ञान। त हल चिन्ह जोड़े र हल चिन्ह जोड़े अ, त्र, त्रिदेव, त्रिशूल। श हल चिन्ह जोड़े र हल चिन्ह जोड़े अ, श्र, श्रम, विश्राम। द्वित्व व्यंजन दो समान या एक जैसे व्यंजनों से मिलकर बने व्यंजनों को द्वित्व व्यंजन कहते हैं, जैसे च हल चिन्ह जोड़े च हल चिन्ह जोड़े अ, च, कच्चा, बच्चा। म हल चिन्ह जोड़े म हल चिन्ह जोड़े अ, मम, चम्मच।
अम्मा। त हल चिन्ह जोड़े त हल चिन्ह जोड़े अ, तत्, पत्ता, कुत्ता। ट हल चिन्ह जोड़े ट हल चिन्ह जोड़े अ, टूट, मिट्टी, पट्टी। संयुक्ताक्षर। दो अलग अलग व्यंजनों के मिलने से बने अक्षर संयुक्ताक्षर कहलाते हैं। जैसे च हल चिन्ह जोड़े छ हल चिन्ह जोड़े अ, चच, स्वच्छ, अच्छा। प हल चिन्ह जोड़े य हल चिन्ह जोड़े अ, प्य, प्यारा, प्यास। क हल चिन्ह जोड़े य हल चिन्ह जोड़े अ, क्य, क्या, क्यों। द हल चिन्ह जोड़े य हल चिन्ह जोड़े अ, द्य, विद्या, गद्य। र, रेफ। जब र स्वर रहित होते हैं, तब र आगे आने वाले व्यंजन के ऊपर के रूप में लगाया जाता है। जैसे क में जोड़ें र जोड़े म, कर्म। ध में जोड़े र जोड़े म, धर्म। प में जोड़े र जोड़े व, पर्व। व में जोड़े र जोड़े शा, वर्षा। पदेन। जब र स्वर रहित व्यंजन के बाद हो तो उसे व्यंजन की खाड़ी पाई के साथ र पदेन के रूप में लिखा जाता है। जैसे क हल चिन्ह जोड़े र जोड़े म, क्रम। भ हल चिन्ह जोड़े र जोड़े म, भ्रम। उ जोड़े म जोड़े र, उम्र। प हल चिन्ह जोड़े र जोड़े ण, प्रण। बिना खड़ी पाई वाले स्वर रहित व्यंजनों के साथ र हल चिन्ह के साथ पदेन के रूप में लिखा जाता है। जैसे ट हल चिन्ह जोड़े र हल चिन्ह जोड़े क, ट्रक। ड हल चिन्ह जोड़े र हल चिन्ह जोड़े म, ड्रम। री की मात्रा का उच्चारण भी र की तरह ही होता है, जैसे ऋण, ऋषि। विच्छेद का अर्थ है अलग करना। शब्द के प्रत्येक वर्ण को अलग करना वर्ण विच्छेद कहलाता है। जैसे माता, म हल चिन्ह जोड़े आ जोड़े त हल चिन्ह जोड़े आ, रक्षा, र हल चिन्ह जोड़े अ, जोड़े क हल चिन्ह, जोड़े श हल चिन्ह, जोड़े आ। सोचें और बताएँ, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, उनके नाम बताइए। वर्णमाला से आप क्या समझते हैं? स्वरों का उच्चारण करके बताइए कि कौन से स्वर में कम समय लगता है और कौन से में अधिक। संयुक्त व्यंजन कैसे बनते हैं? र वर्ण में उ ऊ की मात्राएँ कहाँ लगती हैं? हमने सीखा वर्णों का व्यवस्थित समूह वर्णमाला कहलाता है। ड़, ण, ण, न, म पंचम वर्ण कहलाते हैं। अंग आह अयोगवाह कहलाते हैं। अ, ज, फ आगत ध्वनियाँ हैं। स्वर के तीन भेद होते हैं, ह्रस्व, दीर्घ व प्लुत। दो भिन्न व्यंजनों के मेल से बने व्यंजन संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। दो समान व्यंजनों के मेल से बने व्यंजन द्वित्व व्यंजन कहलाते हैं। दो भिन्न व्यंजनों के मेल से बने अक्षर संयुक्ताक्षर कहलाते हैं। शब्द के प्रत्येक वर्ण को अलग-अलग करके लिखना वर्ण विच्छेद कहलाता है।